हेलो, आई होप आप सब अच्छे हो और आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जिसने मेरे को बहुत ज़्यादा हेल्प किया था जब मैंने अपनी जर्नी स्टार्ट की थी, अपने ट्रॉमास पे काम करना शुरू किया था, सेल्फ अवेयर जब मैं होने लगी थी। सो, ये चीज़ जो है अगर इसको ध्यान से समझोगे तुम्हें तुम्हारे बारे में बहुत कुछ बताएगा। सो, ध्यान से इस वीडियो को सुनना और जिस कॉन्सेप्ट की हम आज बात करने वाले हैं इस वीडियो में उसको हम Jungian psychology में बोलते हैं Shadow. सो, आज हम बात करेंगे कि Shadow होती क्या है, कैसे तुम अपने आप में देख सकते हो कि तुम्हारी Shadow क्या है और कैसे इसको इंटीग्रेट कर सकते हो अपनी कॉन्शियस पर्सनालिटी में। सो, सबसे पहले मेरे को ये पता है कि बहुत सारे लोग जो भी मेरे चैनल पे ये वीडियो देख रहे हैं वो इस कॉन्सेप्ट से अवेयर नहीं है। सो आई ट्राई जितना भी मैं इसको इजी बना सकती हूँ उतना इजी बना दूँ, ब्रेक डाउन करूँगी। सो, सबसे पहले थोड़ा सा बेस तैयार कर लेते हैं कि क्या बात कर रही हूँ, क्या है ये चीज़। जैसे तुम लोगों ने ये सिंबल देखा होगा, ये है यिन एंड यांग का सिंबल। ये बेसिकली क्या बताता है, डुअलिटी ऑफ लाइफ को। डुअलिटी ऑफ लाइफ यानी कि जो नेचर है दो तरीके की फोर्सेस से बनी है, जैसे लाइट है, डार्कनेस है, दिन है, रात है। ये बेसिकली डुअलिटी ऑफ लाइफ बता रहा है। ऐसे ही हमारे अंदर भी ना कुछ चीज़ें हैं जिनको लेके हम कॉन्शियस हैं और कुछ हमारे ऐसे डार्क पार्ट्स हैं जिनको लेके हम कॉन्शियस नहीं हैं, जिन्हें जो हमें पता ही नहीं है कि एग्जिस्ट भी करते हैं। बट ये वो डार्क पार्ट्स हैं जिनको हमें ज-, हमने जान लिया ना, इन पे हमने अगर लाइट डाल दी तो हम यहाँ पे जो डार्क चीज़ में सोना है ना उसको निकाल सकते हैं। कोई भी डार्क चीज़ है, कोई भी लाइफ में अंधेरी तुम्हारी चीज़ आई है, कोई प्रॉब्लम आई है, डार्कनेस को हम किससे डिनोट करते हैं, मतलब क्या हम डार्कनेस के बारे में क्या सोचते हैं कि वो अननोन है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा सोना पड़ा हो सकता है, बट हमें वहाँ पे जाने की हिम्मत करनी है और वहाँ से वापस आना है वो सोने को लेके। सो, हमारे अंदर भी ऐसी बहुत सारी you know चीज़ें हैं जो डार्कनेस में पड़ी हैं, ऐसे अनकॉन्शियस में पड़ी हैं, जिनको अगर हमने निकाल दिया वहाँ से तो हमारी पर्सनालिटी जो है और बेटर हो पाएगी, हम अंदर से और ज़्यादा शाइन करेंगे। सो, ये चीज़ समझो कि जैसे जब भी हम एक्ट करते हैं, किसी से बात कर रहे हैं, जो भी हमारा बिहेवियर है, हमें लगता है मुझे मेरे बारे में सब कुछ पता है, मेरे को कैसे, मेरे को चीज़ें पसंद हैं, मैं कैसे, मेरा बिहेवियर है, मुझे सब पता है। बट एक्चुअल में हमें सब नहीं पता, क्योंकि हमारी Shadow जो है ना वो हमें कंट्रोल कर रही होती है, जो कि हमारे अनकॉन्शियस में है। हम सोचते हैं हमें सब पता है बट हमें पता नहीं है। सो, समझते हैं कि Shadow क्या होती है।
Shadow जो है, सोचो shadow क्या होती है? Shadow जो हमारी परछाई होती है, हम उसको shadow बोलते हैं। तो जब भी तुम कहीं चल रहे हो, परछाई तुम्हारे साथ साथ चल रही होती है। हम उसको नोटिस नहीं करते, बट वो हमारा पीछा नहीं छोड़ती है, वो हमारे साथ आ ही रही होती है। जैसे दिन में अगर तुम बाहर निकले हो, डिपेंडिंग ऑन द सन, वो अलग अलग तरह की, मतलब कभी छोटी होती है कभी बड़ी होती है, बट हमारा पीछा नहीं छोड़ती है, हम उसको नोटिस नहीं करते हैं। ऐसे ही हमारे अंदर की जो shadow है, हम उसको नोटिस नहीं कर रहे हैं, बट वो हमारा पीछा नहीं छोड़ती है। जो भी हम एक्ट कर रहे हैं, जो भी हमारा बिहेवियर है, जैसे हम रियलिटी को देख रहे हैं, उसमें इसका बहुत बड़ा हाथ है। सो shadow हमारे अंदर के वो ट्रेट्स um, हैं, वो चीज़ें हैं जिनको हमने डिसओन कर दिया है या रिप्रेस कर दिया है। इसको इस एग्जाम्पल से समझो, जैसे एक बच्चा बहुत ही छोटा था, ठीक है, उसके पापा बहुत ज़्यादा गुस्सा करते थे उसको, बहुत ज़्यादा वो देखता था कि घर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। उसने बचपन में ये चीज़ बार बार देखी कि पापा गुस्सा करते हैं, मम्मी परेशान होती है, मैं परेशान होता हूँ, ये ये ये। उसने क्या किया, उसने सोचा कि मैं एक अच्छा आदमी बनूंगा, मैं कभी गुस्सा नहीं करूंगा। सो अपने गुस्से को उसने हटा के अपनी अनकॉन्शियस में डाल दिया, वो उसकी shadow बन गई। उसने अपने गुस्से को रिप्रेस कर दिया और डिसोन कर दिया कि मेरे को नहीं चाहिए गुस्सा, गुस्सा बैड है, गुस्सा अच्छा नहीं है। सो, अब उसने क्या किया, वो सोचता है कि मैं बिल्कुल गुस्से वाला नहीं हूँ, मैं एक अच्छा बंदा हूँ, बट एक्चुअल में गुस्सा उसकी shadow बन गया क्योंकि उसने डिसओन कर दिया उस पार्ट को। वो सोच रहा है कि गुस्सा किसी काम का नहीं है, बट कई सिचुएशंस में हम देखते हैं कि गुस्सा आना भी चाहिए, उसको कैसे हमें यूज़ करना है वो हमें पता होना चाहिए। बट अगर हम ये सोच लें कि गुस्सा काम का ही नहीं है, तो वो हमारी shadow बन जाती है। अब shadow से वो क्या देखता है, shadow जो उसके अंदर बन गई है, अब वो क्या देखता है दुनिया में, यार ये भी बहुत गुस्से वाला है, वो भी बहुत गुस्से वाला है, बैड पीपल, ये भी गुस्से वाला है, नहीं ये भी अच्छा नहीं है, इसको गुस्सा नहीं आता मेरी तरह, ये अच्छा बंदा है। सो, उसकी रियलिटी पूरी चेंज हो चुकी है क्योंकि उसकी shadow ये है कि भाई गुस्सा बुरी चीज़ है। उसने अपने पापा में जो देखा उसकी वजह से उसने ये shadow बना ली। सो, हम सब की कुछ ना कुछ shadow हो सकती है जो हमने बचपन में बना ली हो किसी भी वजह से, कुछ अपनी मदर को देख के, कुछ अपने फादर को देख के, कुछ चीज़ें उन्होंने अप्रूव नहीं की या किसी चीज़ से हमें डर लगा, तो हमने कुछ अपनी जो पर्सनैलिटी के पार्ट्स थे ना उनको अपनी shadow में डाल दिया।
और आज हम जब रियलिटी को देखते हैं ना, तो हम अपनी शैडो जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं, बट हमें पता नहीं होता कि हमारी जो शैडो है वो प्रोजेक्ट कर रही है। हम सोचते हैं हम तो अवेयर हैं और मैं अच्छा पर्सन हूँ, ये बैड पर्सन है क्योंकि ये ऐसे करता है। सो, हमें अपनी शैडो को जानना बहुत ज़रूरी है। और सबसे पहले ये समझो कि शैडो जो है, हमने जो अपनी चीज़ें रिप्रेस करी हुई हैं, जो अनकॉन्शियस में डाल दी है, डिसओन कर दिया अपने से, वो पॉजिटिव भी हो सकती है, वो नेगेटिव भी हो सकती है। हमें उसको जज नहीं करना, हमें अपनी पर्सनैलिटी को होल बनाना है। एक बंदा वो नहीं है कि जिसने सोचा कि अरे ये गलत चीज़ है, वो गलत चीज़ है, तो उसने अपने आप को काट के अलग कर दिया। नहीं, अगर तुम्हें पता भी है ना कि ये चीज़ है मेरे अंदर और ये सही चीज़ नहीं है, तुम्हें पता होना चाहिए मेरे को इसको कॉन्शियसली यूज़ करना कब है और मेरे को इसको यूज़ करना आना चाहिए। तो तुम ये मत सोचो कि अगर तुमने कोई नेगेटिव चीज़ अपनी शैडो में डाली है तो उसको इंटीग्रेट नहीं करना, हमें उसको इंटीग्रेट करना है। सो, अब ये बात हो गई शैडो की। शैडो नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है। जैसे मेरे को, मैं तुम्हें अपनी पॉजिटिव शैडो के बारे में बताती हूँ जो मैंने रियलाइज़ की थी जब ये काम मैंने सुना था और you know apply करना शुरू किया था। तो मेरी शैडो ये थी कि मैं जैसे अपने आप, जैसे मेरे को ये लगता है बहुत ज़्यादा कि जब भी मैं कैमरे के सामने होती हूँ, अगर मैं हंस रही हूँ या मैं बहुत ज़्यादा फ़नी बिहेव कर रही हूँ, सो मैं बहुत ही कॉन्शियस हो जाती हूँ। सो, पहले के जो मेरे वीडियोज़ हैं जो पुराने चैनल पे हैं, उसमें तुम देखोगे I am just sitting and speaking like a robot. <laughs> तो मैं रोबोट की तरह बातें कर रही हूँ, मेरे मुंह पे कोई एक्सप्रेशन नहीं है, I am just giving information. और ये मेरी शैडो थी जो कि बचपन में फॉर्म हुई थी। जैसे मेरे पापा जब काम से घर पे आते थे, जैसे मैं मस्ती कर रही हूँ, खेल रही होती थी, पापा आते थे, मैं भाग जाती थी मम्मी के पास, मेरे को लगता था मेरी डांट पड़ेगी, और मैं बिल्कुल भी हंसती नहीं थी या रोती नहीं थी, कुछ भी नहीं, मेरे को बस गुम हो जाना था मम्मी के पास कहीं, ताकि पापा मेरे आसपास होंगे तो मेरे को डांटेंगे किसी भी बात पे। सो, आज भी जब ये चीज़ मेरे को लगती है ना कि मैं हंस रही हूँ या मैं बहुत फ़नी एक्ट कर रही हूँ, मैं एक सर्टेन वे में एक्ट नहीं कर रही हूँ, तो वो चीज़ ना एकदम से डिंग बजती है कि नहीं सुरभि, बिहेव प्रॉपरली। सो ये मेरी शैडो थी। अब हंसना या मस्ती करना कोई बुरी बात नहीं है, बट मैंने उसको अपनी शैडो में डाल दिया, रिप्रेस कर दिया, क्योंकि मुझे लगा उस टाइम पे बचपन में वो चीज़ सही नहीं थी, जबकि उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, हमारी में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो सकती है जिनको हम डिसओन कर देते हैं, बट अगर मैं उसको अपनी पर्सनैलिटी में डाल लूँ और यहाँ पे मस्त बातें करूँ, हंसूँ तुम्हारे साथ, तो उसमें कोई बुराई नहीं है, ठीक है ना। सो, हमें उन चीज़ों को ढूंढना है। अब तुम अपनी शैडो को कैसे स्पॉट कर सकते हो, कैसे जान सकते हो कि तुम्हारी शैडो क्या है?
सो, इसके कई सारे you know तरीके हैं। सबसे इजी वन जो है वो है थ्रू प्रोजेक्शन। आम प्रोजेक्शन क्या होती है? जैसे प्रोजेक्टर तुमने देखा होगा, प्रोजेक्टर कैसे काम करता है। प्रोजेक्टर जो होता है उसके अंदर एक इमेज या कुछ भी ऐसा लगा होता है, वो इमेज डालता है एक वाइट स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। स्क्रीन पे इमेज आती है क्योंकि प्रोजेक्टर भेज रहा है, ठीक है। तो हम भी क्या करते हैं, रियलिटी पे जो है अपनी शैडो फेंक रहे होते हैं। जैसे सोचो किसी बंदे ने अगर येलो चश्मा लगा रखा है <laughs> तो उसको पूरी जो दुनिया है वो येलो दिखेगी। ऐसी हमारी शैडो होती है। हमारी शैडो क्या होती है, हमारी पूरी रियलिटी को you know हमारी रियलिटी को चेंज कर सकती है। सो, हमारी शैडो को हमें जानना ज़रूरी है क्योंकि हम उसी के थ्रू प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं। अब इसका एग्जाम्पल समझो कि कैसे शैडो प्रोजेक्ट करते हैं हम लोगों पे। अब जैसे जब मैं काम कर रही थी एज अ पर्सनल ट्रेनर और एज अ न्यूट्रिशनिस्ट, वहाँ पे ना एक लड़की थी, ठीक है। उस लड़की से पता नहीं मेरे को इतनी दिक्कत क्यों थी <laughs> मतलब मैं उसको कुछ बोलती नहीं थी, बट मेरे को लगता था ये शी इज़ सो वीक और कुछ ढंग से काम नहीं करती है, जबकि वो मेरे को कुछ नहीं कहती थी, बट मेरे को अंदर से उससे हमेशा इरिटेशन होती थी। और मेरे को समझ ये चीज़ तब आई जब मैंने अपने पे काम करना शुरू किया कि एक्चुअल में वो इरिटेशन जो मुझे उससे हो रही थी वो मेरी शैडो की वजह से थी। वो लड़की बहुत ज़्यादा फेमिनिन थी, तो मेरे को वो लगता था यार हमेशा हंसती रहती है, हमेशा बातें करती रहती है, कुछ काम नहीं करती है। मेरे को वो चीज़ इतना इरिटेट कर रही थी, और वो इरिटेट इसलिए कर रही थी क्योंकि मेरी शैडो थी फेमिनिनिटी, जिसको मैंने बचपन में रिप्रेस कर दिया था। सो, हम क्या करते हैं, अपनी शैडो को ना दूसरों पे प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं। हम बोलते हैं यार इसमें ये चीज़ मुझे बहुत ही ख़राब लगती है, ये इरिटेट करता है मुझे। कोई चीज़ जब हमें इरिटेट कर रही है ना, वो हमारे बारे में बहुत कुछ बताती है। सो, अगर तुम्हें कोई चीज़ बहुत ज़्यादा लगता है कि यार ये ऐसा क्यों, वो ऐसा क्यों, ये बंदे से मेरे को बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है, सो हमें अपने अंदर वहाँ पे झांक के देखना है कि वो दिक्कत हमारी ही तो नहीं है। क्योंकि मैंने उस लड़की को सोचा कि यार शी इज़ सो वीक, बातें करती रहती है, कुछ काम नहीं करती है, बट एक्चुअल में दिक्कत किसकी थी? दिक्कत मेरी थी। <laughs> सो, मैंने अपनी शैडो को, जो मैंने अपनी देखा बचपन में कि my mom is weak, femininity is weak, so मैंने उस पर जो प्रोजेक्ट किया, मैंने उस पर अपनी मॉम और फेमिनिनिटी सब कुछ प्रोजेक्ट कर दिया। सो, वो मेरी शैडो थी। शैडो कैसे निकलती है? हम सामने वालों पे प्रोजेक्ट करते हैं। हम सोचते हैं कि ये तो बहुत ही बेकार चीज़ है, क्योंकि शैडो सोचो।
हमने उसको कॉन्शियसली अपना पार्ट नहीं समझा, हमने शैडो को सोचा कि ये मैं नहीं हूँ। बचपन में हमने किसी भी वजह से एक ऐसी ट्रेट या कोई भी ऐसी ट्रेट्स को अपनी शैडो में डाल दिया और सोचा ये मैं नहीं हूँ, ये काम नहीं करने वाला, इससे लोग मुझे लाइक नहीं करेंगे। हमने उसको शैडो में डाल दिया, हम उसको लेके अनकॉन्शियस हो गए। हमने कॉन्शियसली नहीं किया, अनकॉन्शियसली हुआ ये हमारे साथ। अब शैडो तो वहाँ पड़ी है, हम उसके लिए अवेयर नहीं है। सो शैडो एनर्जी है एक तरीके की, वो बाहर कैसे निकलती है? हम शैडो को बाकियों पे प्रोजेक्ट करते रहते हैं। सो, ध्यान से देखो कि तुम बाकी लोगों पे क्या चीज़ प्रोजेक्ट करते हो, किस चीज़ से तुम्हें लोगों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। सो, वो तुम्हारी शैडो हो सकती है, क्योंकि जो भी तुमने रिप्रेस किया है, जो भी तुमने डिसोन किया हुआ है, वो गया नहीं है, वो अभी भी यहाँ पड़ा हुआ है, बट तुम उसको अब अपने में ना देख के ना दूसरों में देखने लगे हो। सो, इस चीज़ को समझो कि तुम क्या प्रोजेक्ट करते हो। दूसरी चीज़, क्या चीज़ तुम्हें ट्रिगर करती है? जैसे कहीं पे भी तुम देखोगे, मतलब शैडो से, ये प्रोजेक्शन से ही रिलेटेड है, बट यहाँ पे तुम अपने इमोशंस पे बहुत ज़्यादा ध्यान दो। किस चीज़ को देख के तुम्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा चढ़ जाता है कि ये ऐसे कैसे, ये वाली चीज़, किस चीज़ को देख के तुम्हें लगता है यार ये ऐसे कैसे कर सकता है, मतलब तुम किस चीज़ को देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो, तुम्हारा इमोशन फूटने लग जाते हैं अंदर से। कुछ चीज़ भी अगर अगर तुम्हें ट्रिगर कर रही है, वो तुम्हारे बारे में बहुत ज़्यादा कुछ बोल रही है, वो उनके बारे में नहीं बोल रही है, क्योंकि तुम उसको एक अलग तरीके से देख रहे हो। तुमने पीले चश्मे लगा रखे हैं और तुम बोल रहे हो दुनिया पीली है, बट एक्चुअल में दुनिया पीली नहीं है, क्योंकि तुम सेल्फ अवेयर नहीं हो। सो, हमें देखना ज़रूरी है कि क्या चीज़ हमें ट्रिगर करती है। जैसे इसका एग्जाम्पल मैं ये देती हूँ, एक बार <laughs> जो मेरा फेमिनिनिटी वाला वीडियो है, मैं रात को सो रही थी तो उस पर एक कमेंट आया, बहुत सारी बहुत सारी प्यारी प्यारी हिंदी में गालियाँ लिखी हुई थी, और मेरे को लगा यार ये कौन सा वीडियो है, जैसे उस पर नोटिफिकेशन आई, मेरे को लगा यार इतनी सारी गालियाँ मेरे को किस वीडियो में पड़ी है, मैं देखना चाहती हूँ। वो फेमिनिनिटी वाला वीडियो था और उस पर बहुत सारी गालियाँ थी, और वो बंदे ने सो, क्या सोचा, वीडियो था फेमिनिनिटी, फेमिनिनिटी में मैं बोल रही हूँ कि ठीक है तुम अपनी फेमिनिन पावर यूज़ करो, ये करो वो करो, उसमें कोई लड़कों की बात नहीं है, कोई फेमिनिज्म की बात नहीं है। उस बंदे ने मेरे को बहुत बड़ी कहानी लिख के भेजी और बहुत सारी गालियाँ लिख के भेजी, जस्ट बिकॉज उसको लगा कि मैं फेमिनिज्म के बारे में बात कर रही हूँ। सो, इस तरीके से हम लोगों पे चीज़ें डाल देते हैं। जैसे उसने देखा कि femininity, oh maybe she is talking about feminism, वो ट्रिगर हो गया, बट एक्चुअल में वो उसकी शैडो थी, क्योंकि मैं तो उस वीडियो में कुछ बात ही नहीं कर रही। सो, इस तरीके से जो हेटर्स भी होते हैं ना, um, वो इसी वजह से ट्रिगर होते हैं, क्योंकि वो अपनी शैडो को प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं। हम अगर किसी को जज कर रहे हैं, जैसे हम बचपन में भी बोलते थे ना ये चीज़, जब हम अपने पेरेंट्स को बोल रहे होते थे, मम्मी ये मेरे को ऐसे बोल रहा है, सो मम्मी क्या बोलती थी, बेटा जो बोलता है वही होता है। एक्चुअल में शैडो हमारे को यही बोलती है कि अगर तुम्हारे पे कोई उंगली कर रहा है ना, तो एक्चुअल में प्रॉब्लम उसमें है। नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट केसेस में कई बार सही भी हो सकती है, बट मोस्टली केसेस में यही होता है, क्योंकि लोग सेल्फ अवेयर नहीं होते। सो, ये चीज़ हम देख सकते हैं लोगों में, जो भी बहुत ज़्यादा हेट फेंक रहे होते हैं कहीं पे, उनका ऐसा कोई पार्ट है उनकी साइकी का जो इन्होंने डिसओन कर रखा है और वो सामने देखने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे वो बंदा जिसने मेरे को हेट कमेंट भेजा, वो मेरे में ये देख रहा है कि मैं लड़के और लड़कियों में बहुत ज़्यादा you know डिफर बहुत ज़्यादा भेदभाव करती हूँ। सो, उसने ये चीज़ मेरे पे प्रोजेक्ट की, जबकि वो वीडियो उस चीज़ के बारे में था ही नहीं, उसको इमोशनली ट्रिगर हुआ वो चीज़ से, उसने वीडियो भी नहीं देखा। सो, यहाँ पे हमें समझ आता है कि लोगों की शैडो कैसे काम करती है। अब तीसरी चीज़ जो हम कर सकते हैं, ये जो पहली दो चीज़ें थी, हमने शैडो को जब वो काम कर रही है तो हमने रंगे हाथों पकड़ा है। तीसरी चीज़ हम क्या कर सकते हैं, जब हम शैडो आ, काम नहीं कर रही, हम नॉर्मल अपने घर में बैठे हुए हैं चुपचाप, किसी चीज़ से ट्रिगर नहीं है, कुछ नहीं कर रहे, हम अपने आप से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। बैठो अपने साथ एक नोटबुक लेके और अपने आप से पूछो, क्या एक चीज़ है जो मेरे को बार बार ट्रिगर करती है, क्या चीज़ को मैं बहुत ज़्यादा हेट करती हूँ, किस चीज़ को मैं सबसे ज़्यादा प्यार करती हूँ और लोगों में अप्रिशिएट करती हूँ, आ, क्या मेरे पैटर्न्स हैं, क्या ऐसी चीज़ें जो मेरे पास मेरे साथ लाइफ में बार बार होती है। सो, ये चीज़ें तुम अपने आप से पूछोगे ना तो तुम्हें एक कॉमन पैटर्न निकलता हुआ नजर आएगा। अगर तुम बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन पूछोगे, ऐसे तुम हज़ारों क्वेश्चन पूछ सकते हो अपने आप से। सो, अपने आप को जानना है ना तो एक्चुअल में अपनी साइकी की डेप्थ में जाना पड़ेगा। अपनी शैडो को समझोगे तो वर्ल्ड को पीला चश्मा हटा के जो कलर्स है ना उसी कलर में देख पाओगे। सो, ये तीन चीज़ें बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं, प्रोजेक्शन के थ्रू, अपने इमोशनल ट्रिगर्स को देख के, अपने आप से क्वेश्चंस पूछ के तुम अपनी शैडो को स्पॉट कर सकते हो। अब तुमने जब अपनी शैडो को स्पॉट कर लिया, उसको अपनी कॉन्शियस पर्सनैलिटी में इंटीग्रेट करना है। जैसे मैंने अपनी शैडो को देख लिया कि मेरे को उस लड़की से दिक्कत थी क्योंकि मेरी शैडो थी फेमिनिनिटी, अब मैंने उसको अपनी कॉन्शियस जो पर्सनालिटी है, जो कॉन्शियस मैं हूँ जिन चीज़ों को लेके, उसके साथ मैंने इंटीग्रेट कर लिया उसको। कैसे? अब जब किसी चीज़ को लेके जो अनकॉन्शियस में था वो सामने आ गया, मैं अवेयर हूँ कि भाई ये मेरी शैडो है, तो जब भी वो एक्ट कर रही है मेरे को ध्यान से समझना है कि ये मेरी शैडो है, मेरे को केयरफुल रहना है जब भी मैं बिहेव कर रही हूँ। और अपनी शैडो को ना एक्सेप्ट करो, उसको थोड़ा प्यार दो, क्योंकि वो तुम्हारा रिप्रेस्ड पार्ट है। अगर तुम सोचोगे ना नहीं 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 ये मैं नहीं हूँ, मेरा डिसोन पार्ट है, नहीं ये सही नहीं है, भले ही वो तुम्हारी कोई नेगेटिव ट्रेट है जिसको तुमने डिसओन किया है, उसको यूज़ नहीं करना मत करो अगर वो ख़राब है तो, बट तुम्हें पता होना चाहिए कि ये तुम्हारा ही पार्ट है और कहीं पे वो अगर यूज़ होती है और सही रीज़न है उसको यूज़ करने का तो उसको यूज़ करना चाहिए ना हमें। जैसे किसी ने गुस्सा है उसको अपने जो शैडो है उसको बना रखा है, तो गुस्सा कहीं पे तो यूज़फुल हो सकता है ना, कोई उसके साथ बदतमीज़ी कर रहा है या कोई उसका एडवांटेज लेने की कोशिश कर रहा है। अगर गुस्से को मैंने अपनी शैडो बना लिया और कॉन्शियस पर्सनालिटी का वो मेरे पार्ट ही नहीं है, तो कोई भी मेरा एडवांटेज ले जाएगा। सो, हमें अपनी पर्सनालिटी को, अपनी, अपने आप को अगर होल बनाना है तो अपनी शैडो के लिए अवेयर होना है कि मेरी शैडो क्या है, मेरे डार्क पार्ट्स कौन से हैं, क्या चीज़ है मैं जो लोगों में हेट करता रहता हूँ बट एक्चुअल में वो मेरा ही पार्ट है। जो चीज़ मेरे को सबसे ज़्यादा ट्रिगर करती थी वो मेरा ही पार्ट थी। जैसे हम बोलते हैं ना, एक उंगली सामने वाले की तरफ करो तो तीन उंगली तुम्हारी तरफ आती है। बिल्कुल बहुत ज़्यादा डेप्थ है इन बातों में जिनको हम ऐसे ही बोल देते हैं, जो बोलता है वही होता है, बहुत ज़्यादा डेप्थ वाली बात है ये। सो, ये जो Shadow work है और ये जो शैडो की हमने बात की, ये Jungian psychology के अलावा बहुत ज़्यादा shamanic प्रैक्टिसेस होती है उनमें यूज़ होता है, alchemy में यूज़ होता था। सो, हमारा जो पर्पस क्या है, हमें क्या करना चाहिए एक कंप्लीट um, इंसान बनने के लिए, हमारे जो अनकॉन्शियस में हमने चीज़ें फेंक रखी हैं अपने डिसफंक्शनल चाइल्डहुड की वजह से या जो भी हमने परेशानियां झेली हैं उनकी वजह से, उसको वापस से कॉन्शियस में लाना, ताकि तुम अपने बिहेवियर को लेके ज़्यादा समझ पाओ कि तुम ऐसा एक्ट क्यों करते हो, और ये चीज़ तुम्हें बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी, भले वो रिलेशनशिप्स हो, भले वो तुम्हारा करियर हो। सो, इस चीज़ को ट्राई करने की कोशिश करो, सोचो और समझो इस चीज़ को और अपनी शैडो को स्पॉट करने की कोशिश करो और अपनी कॉन्शियस पर्सनालिटी में उसको इंटीग्रेट करो। So until next time, take care.